दोस्तों आज का वीडियो आपको आइडिया लग गया होगा किस पे हमारा होने वाला है, सीव एनालिसिस पे हमारा वीडियो होने वाला है। तो हम पहले मैं आपको बता दूं, ये प्रैक्टिकली भी और थियोरेटिकली दोनों वे से मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम सीव एनालिसिस करते हैं। तो कई लोगों को पता ही होगा कि सीव एनालिसिस करते क्यों हैं। बेसिकली सीव एनालिसिस करने का एक ही फंडा होता है, इसलिए हम करते हैं, जो भी एग्रीगेट हो उसका हमें स्पेसिफाई उसका साइज़ पता हो और उसी साइज़ से डिज़ाइन किया जाता है कंक्रीट, और उसी पे डिपेंड होती है हमारा। अगर हमें पहले से पता होगा कि हमारा जो साइज़ है कितना मैक्सिमम है, कितना एग्रीगेट कितनी परसेंटेज में कंक्रीट में रहेगा, तो उसको जब डिज़ाइन किया जाएगा तो जो कंक्रीट बनेगा वो एक रिच कंक्रीट बनेगा, उसकी वर्केबिलिटी भी अच्छी होगी और स्ट्रेंथ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। तो इसलिए हम सीव एनालिसिस करते हैं। तो आज जो सीव एनालिसिस मैं करने वाला हूँ वो 20 mm एग्रीगेट की करने वाला हूँ। वो आपको मैं पूरी रिपोर्ट भी उसकी दिखाऊंगा कि कैसे हम लोग करते हैं, क्या क्या चीज़ें ध्यान देते हैं, फुल प्रोसीजर क्या होता है, रिपोर्ट कैसे बनाते हैं। तो इस वीडियो में कंप्लीट आपको मैं बताने वाला हूं। तो उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा लो, ऐसी वीडियोस आपको हमारे चैनल पे ही मिलेंगी। तो सबसे पहले मैं बता दूं, जो सीव हम यूज़ करेंगे 20 mm एग्रीगेट को टेस्ट करने के लिए, एक हमारे चाहिए 4.75 mm की सीव, दूसरी हमें 10 mm की सीव चाहिए, तीसरी हमें 20 mm की और फिर 25 mm की, और नीचे हमें पैन चाहिए। तो ये हमें पांच सीव चाहिए होती हैं। नीचे हमारा पैन लगेगा, उसके ऊपर 4.75 की, 10 mm, 20 mm और 25 mm की सीव हम रख देते हैं। अभी जो बाकी प्रोसेस होगा हमारा वो मैं आपको समझाऊंगा किसकी हेल्प से, पूरा थियोरेटिकल हेल्प से पूरा प्रोसीजर भी बताऊंगा और रिपोर्ट बना के भी आपको दिखाऊंगा।
पूरी प्रोसेस की रिपोर्ट रेडी है, लेकिन आपको प्रोसेस तो सुनना पड़ेगा। देखो प्रोसीजर क्या है, सबसे पहले जैसे मैंने आपको क्लियर किया, नीचे हमारा पैन होगा, ये पूरा प्रैक्टिकली समझाया जाएगा, भले मैं थियोरेटिकली कर रहा हूं लेकिन प्रैक्टिकली। नीचे पैन होगा, ऊपर होगा 4.75 की एम एम स्लीव, सीव 10 mm की, 20 mm की और 25 mm की। सीव आप लोगों ने देख ली, सीव क्या होती है, छन्नी हमारी होती है। तो हम क्या करते हैं, एक सैंपल लेते हैं। हमने जो सैंपल है वो ले लिया, मैंने एग्जांपल ले ली तीन सौ ती, तीन किलो सत्तर ग्राम का मैंने सैंपल ले लिया। ये आप कितना भी ले सकते हो, ये ले लिया हमने 3070 ग्राम या 3 किलो 70 ग्राम का हमने सैंपल ले लिया। ये एग्रीगेट डाल दिया हमने, और हमें स्पेसिफाई किया है कि हमारा जो डंपर जो ट्रक आया है एग्रीगेट लेके, वो 20 mm का एग्रीगेट लेके आया है, तो हम 20 mm के चेक कर रहे हैं। तो 20 mm का जब मैंने उसमें डाला 25 mm की सीव में, तो उसको हमें शेक करना होता है। इसके एक वाइब्रेटर भी आता है, नीचे वाइब्रेटर लगा होता है, ये पूरी छन्नी हिलती है। वाइब्रेटर नहीं है, आपको मैनुअली इसको शेक करना है पूरा। जब शेक करोगे तो जो ऊपर से एग्रीगेट होता है छोटे छोटे पीस, क्योंकि इसमें स्पेस होती है, जैसे आपने छन्नी देखी, हमारी छन्नी कुछ ऐसी होती है, हर साइज की। तो जो पीस होंगे वो नीचे नीचे एग्रीगेट नीचे नीचे आता जाएगा अपनी साइज के हिसाब से, ठीक है। तो सबसे पहले क्या किया हमने, इसको शेक किया, ठीक है। तो हमारा जो 25 एम एम का था उसमें हमारा जीरो बचा, उसमें एक भी एग्रीगेट का पीस नहीं बचा। पहले सबसे पहले यहां देखना, यहां नहीं, और ये मैं बाद में पूरा रिपोर्ट आपको बताता हूं, आप देख भी सकते हो। इधर सीव का साइज आ गया, इधर कितना वेट है उसको मैं प्रोसेस के हिसाब से बताऊंगा। हमारा 25 में जीरो बचा, तो हमने 25 की सीव उठा के साइड पर रख दी। फिर जो 20 एम एम की सीव थी, ये 20 एम एम की सीव, इस, इसको उठाया हमने, यहां लेके गए, इधर हमारा वेइंग मशीन है, मतलब इसमें से जो भी एग्रीगेट निकला उसको हमने इधर उस पर वेट किया, उसका उसको तोला, तो हमारा जो वेट आया वो कितना आया, 50 ग्राम। कितना, 50 ग्राम। तो हमारा जो पच्चीस, बीस एम एम की सीव थी उसमें हमारा 50 ग्राम ही एग्रीगेट है, ठीक है, क्लियर। फिर उसके बाद हम इसको और हिलाया, उसके बाद 10 एम एम की सीव हमने ली, 10 एम एम सीव को खाली किया और उसका वेट किया, उसका वजन किया हमने। तो वजन जब किया तो हमारा आया मतलब दो किलो नौ सौ दस ग्राम या 2910 ग्राम, क्लियर। मतलब एक ही बात हुई, एक केजी में बता दिया, ग्राम में बता दिया, तो ये हो गया। फिर हमने सीव ली 4.75 वाली, ठीक है, 4.75 वाली ली, उसको खाली किया, उसमें से हमें कितना एग्रीगेट मिला उसका हमने वेट कर लिया, उसका वेट किया जब हमने तो हमारा आया 90 ग्राम, उसमें हमारा बचा कितना, 90 ग्राम, क्लियर। फिर जो नीचे पैन लगा होगा उसमें हमारी डस्ट बस्ट आती है, थोड़ा छोटे मोटे पीस आते हैं, वो उसको खाली किया, उसका वेट किया हमने, वो आया हमारा 20 ग्राम, क्लियर। इतना क्लियर हो गया कि हमने जो भी, मैं फिर से रिपीट करवाता हूं प्रोसेस, हमने एक सैंपल लिया था 3 किलो 70 ग्राम का, उसको इसमें डाला, इसको शेक किया, कोई 2 मिनट हिलाते रहे, तो जो एग्रीगेट था वो धीरे धीरे नीचे नीचे अपने अपनी सीव में आ गया जिस हिसाब से उसका साइज था। उसके बाद हम एक एक पैन उठाते गए, उसका वेट करते गए और यहाँ नोट करते गए, इधर तक क्लियर हो गया। उसके बाद क्या करना होता है, उसके बाद हमें निकालनी होती है, ये जो आप टेबल है ये आपको अगर चाहिए होगा मैं वेबसाइट पे भी अपलोड कर दूंगा, जहां आपको चाहिए होगा वहां मिल जाएगा। ये परसेंटेज रिटेन जितना बचा था, एक्यूमुलेटेड आगे मैं टोटल आगे मैं बताऊंगा कैसे करना है, परसेंटेज ऑफ पासिंग और limit as per I S three eight three, clear. अभी क्या करना है, 25 एम एम में कितना परसेंटेज था, जीरो, हमारा एक भी एग्रीगेट उसमें नहीं बचा था, क्लियर। जो 20 एम एम की सीव थी उसमें 50 ग्राम हम बचा, बचा था, तो हमारी परसेंटेज कैसे निकलेगी, वो निकलेगी 50 ग्राम डिवाइड बाय टोटल हमने सैंपल कितना लिया था, 3070 ग्राम, जितना भी आपका सैंपल लिया होगा और जितना वेट बचा होगा उसको मल्टीप्लाई बाय इंटू 100 हम कर देंगे तो हमें निकल आएगा 1.62% हमारा उसमें रिटेन हुआ, क्लियर। नेक्स्ट हमारा 10 एम एम की सीव जब हमने खाली की थी तो हमें नौ, दो, टू नाइन वन जीरो ग्राम बचा था, तो हमें करना है two nine one zero gram divide by three zero seven zero into hundred, क्लियर। ये किया तो हमारा आ गया 94.7% हमारा उसमें रिटेन हो गया था। फिर 90 ग्राम के लिए भी सेम करना है, 90 डिवाइड बाय 370 इंटू 100, तो हमारा 2.93% बचा। इसके लिए भी सेम करना तो ये बचा। यहां तक क्लियर हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद हमारे क्यूमुलेटिव रिटेन निकलता है, मतलब टोटल रिटेन निकलता है। उसके लिए क्या करना है, 25 एम एम में हमारा जीरो था तो जीरो ही रहेगा। 20 एम एम में क्या था, 162% बचा था, 162% बचेगा। क्यूमुलेटिव कर रहे हैं मतलब प्लस कर रहे हैं, पुराना वाला भी हमने ऐड करना साथ में। तो 10 एम एम में क्या था, 94.7% था, प्लस हमारा पिछला कितना था 1.62%, तो वो हो गया 96.3%। क्लियर। फिर, फिर आपको जब 4.75 एम एम पे पहुंचेंगे तो आपको क्या करना है, इसको प्लस कर देना, 96.3 प्लस 2.93, तो हमारा हो गया 99.25। क्लियर। फिर जब पैन में जो बचा था वो था पॉइंट जीरो पैंसठ, तो 99.5%, तो ये हमारा 100% हो गया। ठीक है, ये क्लियर, यहां तक क्लियर हो गया। फिर हमारा आता है परसेंटेज ऑफ पासिंग, और परसेंटेज ऑफ पासिंग हमें चेक करनी होती है क्योंकि जो हमारा आईएस कोड है वो कहता है आईएस कोड 383, आप देख सकते हो हमारी वेबसाइट पे भी आपको अवेलेबल होगा। सारे कोड सॉइल के, सीमेंट के, सॉइल, हर चीज के कोड वहां पे फ्री में आपको मिल जाएंगे, वहीं आपको ये भी मिल जाएगा। वो कहता है जब आप 20 एम एम के एग्रीगेट का सीव एनालिसिस कर रहे होते हो तो 25 एम एम में लिमिट कितनी होती है, 100%, मतलब 100 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। 20 एम एम में 85 से 100% होनी चाहिए, 10 एम एम में 0 से 20% होनी चाहिए, 4.7 एम में 0 से 5%। तो अभी हम देखते हैं हमारा कितना कितना बचा है, जो एग्रीगेट हम टेस्ट कर रहे हैं वो सही है कि गलत। तो हमारा क्या था परसेंटेज 100, तो 100 क्लियर, ये पास हो गया हमारा। दूसरा हमारा आया था 98.3, इधर परसेंटेज कितनी 85 से 100 तक, तो ये भी हमारा पास हो गया। फिर हमारा अगला है 10 एम एम के लिए, वो है 0 टू 20, तो ये हमारा आया 3.7, ये भी हमारा पास हो गया। फिर हमारा 4.7 के लिए है 0 से 75, तो ये हमारा आया 0.75, मतलब ये भी पास हो गया। और ये हमारा पैन में जो भी डस्ट थी वो क्लियर है, उससे इतना कुछ लेना देना नहीं होता। तो इससे आपको क्लियर हो गया कि हमारा जो एग्रीगेट था वो टेस्ट पास हो चुका है। जो हम एग्रीगेट यूज, जो हमारा डंपर आया था, ट्रक आया था एग्रीगेट लेके, उसको हम यूज कर सकते हैं, उससे हमारा अच्छा कंक्रीट बनेगा। यही प्रोसेस रहता है, सिंपल रहता है। अभी 20 एम एम का हो गया, फाइन एग्रीगेट का भी लाएंगे, सैंड का भी लाएंगे, सब कुछ आपको इस चैनल पे टेस्ट, चेकलिस्ट सब कुछ मिलता रहेगा, प्रैक्टिकल नॉलेज मिलता रहेगा फ्री में। बस आपको क्या करना पड़ता है उसके लिए, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ता है और बेल आइकन दबा लो। जॉब के लिए नया चैनल क्रिएट किया, बिजनेस के लिए नया चैनल है और इंजीनियरिंग की बेसिक के लिए हमारा नया चैनल है, तो सब आपको डिस्क्रिप्शन में सब कुछ मिल जाएगा। आप बस देखते रहो, सीखते रहो, ग्रो करते रहो। और इसके रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होता है तो आप जरूर कमेंट करना, मैं उसका रिप्लाई जरूर आपको करूंगा। Thank you guys.